आपके अपने चैनल FOOD MASTER में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको IBS, जिसे हम Irritable Bowel Syndrome के नाम से जानते हैं, उसके बारे में रामबाण नुस्खा देने जा रही हूँ। इस नुस्खे से सिर्फ आपको पहले दिन ही पूरी तरह से आराम लगने लगेगा और इसे जब आप लगातार करेंगे, जैसे बताया जाएगा उस हिसाब से करेंगे, तो आपके पेट की जो डिस्टर्बिंग है, जिससे IBS की शिकायत हो जाती है, वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल का आइकन है, घंटी का बटन, उसको दबा कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे नई वीडियो का आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। ये देखिए, एक बहुत ही इफेक्टिव सी जड़ी बूटी है। ये हमारे देश में, हमारे भारत में बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। लेकिन ये जो पाया जाता है ना, ये देखिए पत्थरों के नीचे, कहीं अगर दो पत्थर हैं तो उनके बीच में अगर थोड़ी सी मिट्टी होती है तो ऐसे जगह पे ये घास की तरह लगे होते हैं। इसे हम बोलते हैं Milk Graas या Doodhi ghaas के नाम से भी इसे जाना जाता है। इसे लोग घास समझ के इसे फेंक देते हैं, लेकिन ये बहुत इफ़ेक्टिव होता है IBS को कंट्रोल करने के लिए। ये Doodhi ghaas जो होता है, इसकी दो वैरायटी होती है, एक बड़ी Doodhi ghaas होती है, एक छोटी। ये देखिए छोटी वाली पत्तियां हैं, आप देख रहे हैं एकदम घास के तरह ही होता है। हम आपको नज़दीक से दिखा रहे हैं, इसको पहचानना बहुत आसान है। इसका स्वाद जो होता है कड़वा होता है। इसकी टहनियों को तोड़ते हैं जब, तो इसमें लसलसा सा दूध निकलता है। इसके पत्ते अंडाकार से होते हैं। ये देखिए किस तरह से है, नज़दीक से हम आपको दिखा रहे हैं, इसे देख के आप पहचान जाएंगे कि Doodhi ghaas क्या होता है। ये देखिए आप नज़दीक से आप देख रहे हैं इसकी पत्तियों को। अभी हम आपको आगे दिखाएंगे कि तोड़ने पे इसमें कैसे दूध निकलता है। जब इसकी किसी भी टहनियों को तोड़ेंगे या पत्तियों को तोड़ेंगे तो इसमें से दूध आता है। ये देखिए तोड़ के ले आए हैं। इसकी जो मात्रा है 10 से 12 ग्राम की मात्रा आपको एक बार में लेना है। इसे कैसे सेवन करना है हम आपको दिखा रहे हैं, आगे देखिए वीडियो में। सबसे पहले तो क्या करेंगे, Doodhi ghaas जो होता है, क्योंकि मिट्टी में देखते हैं इसमें मिट्टी लगी रहती है, पत्थरों में बीच में दबा रहता है, तो इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले गुनगुने पानी में से 10 मिनट के लिए रख दीजिए, जिससे इसकी जो मिट्टी वगैरह हो, डस्ट वगैरह है, सब साफ़ हो जाए। उसके बाद क्या करेंगे, ये जो इसके देखिए जो पतले पतले से रूट्स भी हैं, इनको भी आप इसमें यूज़ कर लीजिए। जो पत्तियां हैं, आप चाहें तो बासी मुँह अगर इसके 10 से 12 पत्तियां लेके आप चबा के खा लेते हैं तो भी आप देखेंगे ये बार बार जो शौच जाने की इच्छा होती है। IBS में क्या होता है, पेट इतना डिस्टर्ब होता है, इतने रिटेल इरिटेबल हो जाता है कि बार बार ऐसा लगता है कि अब हमें फ्रेश होने जाना है, ऐसी फीलिंग होती है। कुछ भी खाते हैं, चाहे ब्रेकफास्ट करें, लंच करें, डिनर करें, कुछ भी पानी वगैरह भी पीते हैं, कुछ लोगों को तो ऐसा होता है कि हड़बड़ाहट होती है तभी उनको लगता है कि अब हमें टॉयलेट जाना पड़ेगा। ये देखिए तोड़ने पे कैसे दूध आ रहा है, हम आपको दिखा रहे हैं। इसकी टहनियों को तोड़िए, किसी भी पार्ट को तोड़ेंगे तो इसमें दूध आता है, इसको आराम से आप पहचान सकते हैं। देखिए किस तरह से तोड़ने पे इसमें दूध निकलता है। तो बहुत पतला पतला से देखिए इसकी टहनियाँ होती हैं और इसको जब तोड़े हैं, देखिए मैं आपको नज़दीक से भी दिखाया है कि इसमें से दूध आता है, तो आप ऐसे ही तोड़ के इसको पहचान सकते हैं। ये देखिए किस तरह से होती हैं लच्छेदार।
इसी तरह से पत्तियाँ इसकी होंगी, अंडाकार पत्तियाँ होती हैं। तो इसकी मात्रा जो है देखिए इतनी ले रहे हैं, 10 से 12 ग्राम के करीब एक बार में आपको लेना है। अब इसको क्या करेंगे, इसको धुलने के बाद आप इसे पीसना है। तो पीसने के लिए आप चाहिए तो सिलबट्टे पे पीस सकते हैं या फिर मिक्सी के जार में भी आप पीस सकते हैं या फिर खरबट्टे में आप इसे रख के अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको पीस के इसका आपको एक जूस की तरह तैयार करना है। तो जूस देखिए यहाँ पे मैं इसको पीस के आपको दिखा रहे हैं, इसको थोड़ा थोड़ा इसमें से डाल दीजिए और हल्का हल्का सा पानी डाल डाल के आप इसको पीसिएगा। इसको जब कूटेंगे तो ये आसान सी विधि है, या फिर आप मिक्सी के जार में भी डाल के इसको पीस सकते हैं। थोड़ा सा है तो मिक्सी के जार में पीसना थोड़ा आसान नहीं होगा, तो आप इसे चाहिए सिलबट्टे पे आराम से इसको पीस सकते हैं, उसमें और भी आसान रहता है। और या इस तरह से कूट के थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप इसका जूस निकाल लीजिए। ये जूस निकल जाएगा तो बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको एक बार नहीं लेना है। इसे जैसे हमने बताया है इतना पत्ती ले रहे हैं तो इसमें एक चम्मच आपको सुबह लेना। अभी हम आपको दिखाएंगे कि कैसे लेना है। तो आप इस तरह से पहले कूट के इसका रस निकाल के तैयार कर लेते हैं। तो देखिए आप देख रहे हैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा हमने पानी डाल के इस तरह से कूट के इसका रस बन गया है। क्योंकि ये थोड़ी सी जो इसकी टहनियाँ होती है ना, थोड़ी हार्ड होती हैं तो आसानी से नहीं पिसती हैं, सिलबट्टे पे बहुत आसानी से पिस जाता है। तो अब देखिए इसको कैसे छानना है। इसको आप किसी कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, इसमें आराम से छन जाएगा, या फिर किसी छन्नी स्ट्रेनर पे भी आप रख के छान सकते हैं। इस तरह से छानेंगे तो बिल्कुल फाइन सा सिर्फ इसका जूस निकल के आएगा। इसकी जो ताज़ी पत्तियाँ होती हैं ना, जैसे हमने बताया, आप इसको धुल के सुबह सुबह बासी मुँह चबाएंगे तो भी आपको बहुत आराम मिलने लगेगा। IBS की जो बीमारी होती है इसका कोई ऐसा ट्रीटमेंट नहीं है कि आप तुरंत ठीक हो जाएं, लेकिन ये जो उपचार है इसको आप पहले दिन ही करेंगे, एक खुराक पियेंगे, आपको ऐसा लगने लगेगा कि जो बार बार टॉयलेट जानी पड़ती है, आपको फ्रेश होने का मन करता है, वो आप देखेंगे कि आपको पेट इतना मजबूत होने लगेगा कि आपकी ये जो शिकायत होती है बार बार टॉयलेट वाली, ये आपकी दूर हो जाएगी, पूरी तरह से दूर हो जाएगी। ये गारंटेड रेमेडी है, बहुत इफ़ेक्टिव है। इसे आप क्या करिए, इसी तरह से एक चम्मच लेके सुबह पी लीजिए, दोपहर में, शाम को, तीन टाइम पे इस तरह पी लीजिए। पहले दिन ही आपको ये जो आपकी प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। और इसे लगातार ना लीजिए, तीन दिन लगातार लीजिए, आपको आराम रहे तो फिर आप नेक्स्ट वीक में आप इस तरह तीन बार लीजिए। इस तरह से आप सिर्फ एक महीने इसको करेंगे, आप देखेंगे आपकी ये बीमारी जो है पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। और इसके जो खाने पीने के होते हैं, कुछ खाने पीने का आपको बहुत ध्यान देना होता है कि क्या चीज़ खाएँ क्या ना खाएँ। देखिए खाने में दूध से बनी हुई जो चीज़ होती है उन्हें आपको अवॉइड करना चाहिए, यानी मिल्क प्रोडक्ट जो होता है उसे कम लेना चाहिए। एनिमल्स जो मीट होते हैं वो आपको बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, वो क्यों ऐसे फूड जो देर में पचते हैं उसे आपको नहीं लेना चाहिए, इससे आपको बहुत परेशानी होती है। इसके अलावा दही जो होता है, जो जिसे हम छाछ के रूप में आप बना के पीते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलते हैं। गेहूँ की जो रोटी होती है, अगर उसको आप एक दिन बंद करके देखिए कि अगर उससे आपको आराम मिलता है तो गेहूँ की रोटी आप मत खाइए, क्योंकि गेहूँ में ग्लूटेन होता है जो आंतों में जाके चिपकता है, जिसे इरिटेट होता है बाउल, जिसकी वजह से सिम्टम और भी ज़्यादा बढ़ने लगते हैं। तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसको खाने से आप एक बार अंदाज़ लीजिए कि अगर आप गेहूँ छोड़िए, दूध छोड़िए और फिर एनिमल्स मीट, इन तीनों को एक एक दिन आप अल्टरनेटली छोड़ के देखिए, अगर आप उससे आराम मिलता है तो आप इन चीज़ों को बिल्कुल ना खाएं। और सैलड है, इसको भी आपको बहुत कम खाना चाहिए, कच्ची सब्जियां नहीं खानी चाहिए।
जो भी खाएं उसे अच्छे से पका के पूरी तरह से कुक करके ही खाना चाहिए। कच्ची चीज़ें खाने से आपकी जो प्रॉब्लम है और बढ़ जाती है। तो इस तरह से अपने खाने पीने का ध्यान दें और आप देखेंगे कि आप इस जो आपको ये औषधि मिली है ना, ये बहुत रामबाण नुस्खा है। आप इसे करेंगे पहले दिन ही आपको आराम मिलेगा। और अगर आपको आराम मिलता है तो कमेंट सेक्शन में अपने अनुभव शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए और इसे लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। ये Doodhi ghaas अमृत है हमारे धरती के लिए और आईबीएस के पेशेंटों के लिए तो रामबाण उपचार है। आप इसे करिए, इसके फ़ायदे को उठाइए और लोगों के साथ भी इसे शेयर करिए जिससे उनको भी इसकी हेल्प मिल सके। वीडियो अच्छी लगी है तो अपने लाइक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक हमारे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं। इसी के साथ अपने खाने पीने का ख्याल रखें। Thank you, bye bye, take care.